हेलो दोस्तों, ट्रेडिंग न्यूज़ में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों आज मैं फिर से आप लोगों के लिए एक बेहतरीन स्टॉक चुनकर ला चुका हूं, जहां पर आप लोगों को अपने स्टॉक के स्क्रीनर में यानी कि अपने वॉच लिस्ट में इसको ऐड जरूर करना चाहिए। उससे पहले दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं, अगर आप लोगों को टेक्निकल एनालिसिस पूरा बेसिक लेवल से लेके एडवांस लेवल तक का सीखना है तो आप हमारे इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो। अभी इस कोर्स का प्राइस बारह सौ अस्सी रुपये के आसपास चल रहा है। Thirty day money back guarantee मिलता है आप लोगों को इस कोर्स में। अगर ये कोर्स आपको पसंद नहीं आए तो आप इसको रिटर्न भी कर सकते हैं। इस कोर्स का लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां से क्लिक करके इस कोर्स को इनरोल कर सकते हैं। तो चलो आ जाओ इस स्टॉक का। तो दोस्तों ये केमिकल सेक्टर का स्टॉक है और इसका नाम बात कर लूँ तो SUMITOMO CHEMICAL इंडस्ट्री है। तो सुमी स्टॉक का दोस्तों यहाँ पर एनालिसिस कर लेते हैं। मैं सबसे पहले आप लोगों को डेली चार्ट पे लेके चलना चाहूँगा और आने वाले कुछ ही दिनों में आप लोगों को यहाँ पर तेजी देखने को मिल सकती है। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ दोस्तों, उसके लिए पीछे एक कारण है, लॉजिक है। लॉजिक है दोस्तों, उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, ये स्टॉक नियर अबाउट 28 जनवरी या फिर आप बोल सकते हैं 27 जनवरी के आसपास ये लिस्ट हुआ था और इसका जो लिस्टिंग प्राइस था वन नाइन्टी रुपीज़ के आसपास था। लिस्ट होते ही दोस्तों इस स्टॉक ने यहाँ पर तेज़ी देखने को मिली और ये इसने 282, 283 के आसपास इसने हाई मारा। उसके बाद भयंकर यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग नजर आई और यहाँ पर लो की बात कर लूँ तो लो इसने जो मारा दोस्तों वन हंड्रेड फिफ्टी वन रुपीज़ के आसपास लो मारा। उसके बाद दोस्तों ऊपर गया और यहां पर इसने अपना गेम चालू किया, मतलब यहां से एक तरीके से पैटर्न इसने बनाना चालू किया। पैटर्न की बात कर लूं तो दोस्तों ये एक जनवरी 2020 सॉरी ये 29 मई 2020 को इसने क्या किया, यहाँ पर अपने जो ट्रेंड लाइन था इसका मतलब ये जो ट्रेंड लाइन पे इसने रेजिस्टेंस लिया था उस रेजिस्टेंस को क्या किया इसने ब्रेकआउट किया। अब यहाँ पर जो ये रेजिस्टेंस था दोस्तों, अब कहीं ना कहीं ये ट्रेंड लाइन इसके लिए सपोर्ट बन चुका था, पूरी की पूरी ट्रेंड लाइन ये सपोर्ट बन चुकी थी और ऊपर की जो ट्रेंड लाइन थी ये कहीं ना कहीं इसके लिए रेजिस्टेंस की तरह काम करती रही। और अभी बात कर लूँ तो दोस्तों यहाँ पर क्या हुआ दोस्तों, आप देखिए यहाँ पर 1 जून 2020 को इसने क्या किया, उनतीस मई 2020 सॉरी वहां पर ब्रेकआउट किया। ब्रेकआउट करते ही दोस्तों इसने क्या किया, ऊपर की ट्रेंड लाइन में जाके इसने क्या किया, पहली बार यहां पर रेजिस्टेंस फेस किया। अब यहां पर रेजिस्टेंस फेस किया, क्या किया, सेलर्स आ गए। सेलर्स ने क्या किया, स्टॉक को वापस से नीचे की तरफ ढकेला और यहां पर देखिए इसने क्या किया, दूसरी बार आके यहां पर सपोर्ट लिया। पहली बार तो इसने ब्रेकआउट किया, दूसरी बार सपोर्ट लिया। उसके बाद दोस्तों स्टॉक थोड़ा सा ऊपर गया, फिर अगेन आया, यहाँ पे देखिए तीसरी बार भी यहाँ पर सपोर्ट लिया, चौथी बार यहाँ पर कोशिश किया दोस्तों ब्रेक डाउन करने के लिए, लेकिन दोस्तों यहाँ पर बायर्स एक्टिव रहे और यहाँ पर इस स्टॉक को इसके नीचे जाने नहीं दिए। उसके बाद फिर थोड़ा सा ऊपर गया दोस्तों, वापस उसी लेवल पे आया और ये पांचवी बार यहाँ पर क्या करता रहा, सपोर्ट लेता रहा। पूरे टाइम ये क्या कर रहा है, इसी नीचे लेवल के सपोर्ट ले रहा है। छठवीं बार बात कर लूं तो यहाँ पर देखिए छठवीं बार इसने सपोर्ट लिया। उसके बाद दोस्तों छठवीं बार सपोर्ट लेने के बाद दोस्तों ये ऊपर गया, वापस से नीचे लाए और यहाँ पर देखिए फिर से इसकी प्राइस के ऊपर थोड़ा सा इसको सपोर्ट मिला और ऊपर जाके इसने क्या किया, दूसरी बार उसी लेवल पर रेजिस्टेंस फेस किया, क्योंकि यहाँ पर पहली बार रेजिस्टेंस फेस किया था, दूसरी बार भी यहाँ पर रेजिस्टेंस फेस किया। उसके बाद दोस्तों वापस से ये स्टॉक आके उसी लेवल पे खड़ा है जो कि आप देख सकते हैं सातवीं बार सपोर्ट लिया है, आठवीं बार अब यहाँ पर क्या करेगा, सपोर्ट लेगा। तो इसको दोस्तों अपने वॉच लिस्ट में ऐड जरूर करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर देखिए जितनी बार भी यहाँ पर आता है, आप खुद देख लो, जितनी बार यहाँ पर आता है बाइंग प्रेशर आप लोगों को नजर आता है, जितनी बार यहाँ पर आता है बाइंग प्रेशर आप लोगों को नजर आता है। यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ, बाइंग प्रेशर नजर आया, तो अभी वापस से उसी लेवल पे आके खड़ा हुआ है, तो यहाँ से हो सकता है आप लोगों को फिर से बाइंग प्रेशर नजर आए, तो इसको अपने वॉच लिस्ट में ऐड करना चाहिए। अभी बात कर लूं दोस्तों, ये स्टॉक आप लोगों को नियर अबाउट दो सौ अस्सी रुपए के आसपास आप लोगों को अपना जीटीटी ऑर्डर लगाना चाहिए। और यहाँ पर दो सौ अस्सी रुपए के नीचे दोस्तों यहाँ पर जो आप अपना स्टॉप लॉस रख सकते हैं 265 या 260 के आसपास स्टॉप लॉस लेके आप लोग चल सकते हैं। और आने वाले समय में दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर अभी मैं ये भी बोलूँगा कि अभी दो सौ अस्सी रुपये पे ही आप लोगों को जीटीटी ऑर्डर नहीं लगा देना है। सबसे पहले यहाँ पर वॉल्यूम चेक करना है। अगर यहाँ पर बायर्स आ जाते हैं दोस्तों और ये स्टॉक ऊपर की तरफ भागने लगता है, डेफिनेटली आप लोग इसको बाई करके चल सकते हैं। और यहाँ पर दोस्तों जो आप लोगों को पहला टारगेट रहेगा वो नियर अबाउट थ्री हंड्रेड रुपीज़ के आसपास आप लोगों को पहला टारगेट देखने को मिलेगा। उसके बाद दोस्तों अगर आप इसको थोड़ा सा तीन चार महीने के लिए होल्ड करना चाहते हैं तो यहाँ से आप बाई करिए, क्योंकि अगला जो रेजिस्टेंस फेस करेगा दोस्तों नियर अबाउट थ्री फिफ्टी के आसपास ये आप लोगों को रेजिस्टेंस फेस करते हुए नजर आएगा, यानी कि थ्री फिफ्टी रुपीज़ के आसपास आप लोगों को टारगेट देखने को मिल सकता है। अभी बात कर लूँ टू हंड्रेड एटी टू के आसपास चल रहा है, ऑलमोस्ट थर्टी फाइव टू फोर्टी परसेंट के आसपास आप लोगों को ये स्टॉक रिटर्न दे सकता है तीन से चार महीने के लिए। और दोस्तों इस चार्ट का स्क्रीनशॉट अगर आप लोगों को चाहिए तो मैं आप लोगों को इस चार्ट का स्क्रीनशॉट अपने टेलीग्राम चैनल पे अपडेट कर दूंगा, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। फटाफट जाओ यार हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो। तो दोस्तों इसी तरीके से आप लोगों को ब्रेकआउट के संकेत यानी कि जो ट्रेड ले सकते हैं उनके बारे में स्टॉक की जानकारी चाहिए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसी तरीके की वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहूँगा। I hope दोस्तों आपको मेरी ये टेक्निकल एनालिसिस की वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही होंगी तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। अब हम आपसे अगली वीडियो में मुलाकात करेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।